बच्चों, आप अपने रोज़मर्रा के जीवन में ब्रेड तो खाते ही होंगे और ब्रेड के साथ आप जैम लगाते होंगे या उसे सॉस के साथ खाते होंगे। और चिप्स तो बच्चों को बहुत ही पसंद है। तो क्या आपने सोचा है कि ये चिप्स जो आप खाते हैं वो कहाँ बनती है, या जो आप सॉस खा रहे हैं वो कहाँ बन रही है, जैम कहाँ बनता है? ये जो हम जितने भी वस्तुओं की बात कर रहे हैं, चाहे वो ब्रेड हो गया, jam, sauce, chips, chocolates, biscuits, है ना, इनका रॉ मटेरियल जो है वो प्राथमिक क्रियाओं पर आधारित है और जब ये प्रोसेसिंग होकर हम तक पहुंच रहे हैं तो द्वितीय क्रियाओं के माध्यम से जो है वो हम तक आ रहे हैं। या हम ये कहें कि जैसे हमने बात की सॉस की, तो सॉस, टोमेटो सॉस की हम बात कर रहे हैं, तो इसके लिए रॉ मटेरियल क्या है? टमाटर है। हम जैम की बात कर रहे हैं, जैसे हम एप्पल जैम बोल रहे हैं, तो एप्पल जैम को बनाने के लिए उसका रॉ मटेरियल या कच्चा माल जो है वो सेब है, एप्पल है। <clears throat> और जो चिप्स है वो पोटैटो चिप्स बनाई जा रही है आलू से, तो बनाना चिप्स बनाया जाता है केले से, आलू चिप्स बनाए जाते हैं आलू से। तो ये जो रॉ मटेरियल है वो आपके प्राथमिक क्रिया से संबंधित है। जो कच्चा माल है वो कृषि कार्य से मिल रहा है, चाहे हम केले की बात करें, टमाटर की बात करें, आलू की बात करें, या जब हम ब्रेड कह रहे थे तो गेहूं। तो जब कोई भी प्राथमिक संसाधन होता है, या हम ये कहें कि प्राथमिक क्रिया से प्राप्त जो कच्चा माल है उसका रूप परिवर्तित करके उसे संशोधित करके जब हम उसे और ज़्यादा उपयोगी बना देते हैं, तो इस बनाने की जो क्रिया है उसे परिवर्तित करने की प्रक्रिया, उसे परिशोधित करने की प्रक्रिया या और ज़्यादा उपयोगी बनाने की जो प्रक्रिया है उसे हम सेकेंडरी एक्टिविटीज़ या द्वितीयक क्रिया कहते हैं। इसे आप और अच्छी तरह से समझ सकते हैं। जैसे आप जो कपड़े पहनते हैं, हम्म, आप कपड़े पहन रहे हैं तो आ, इसका कच्चा माल क्या है? कॉटन, कपास, जो कृषि कार्य से मिल रहा है, प्राइमरी एक्टिविटीज़ से। तो वो कपास जब रॉ मटेरियल है, आ, कच्चा माल है, तब वो उतना ज़्यादा उपयोगी नहीं है, लेकिन जब उस आ, कपास से धागे निकालकर सूत बनाकर उन धागों की बुनाई करके आपके लिए जो गारमेंट्स या रेडीमेड वस्त्र बनाए जा रहे हैं तो जब वो वस्त्र के रूप में तैयार हो जा रहा है तो उसकी उपयोगिता जो है वो और ज़्यादा बढ़ जा रही है। या हम ये कहें कि कपास के रूप में वो उतना यूज़फुल नहीं है, लेकिन उससे जब हमने वस्त्र तैयार कर लिया तो वो और ज़्यादा उपयोगी हो गया। तो इस प्रकार बच्चों आप समझ ही गए होंगे कि जब भी हम जो प्रकृति से जो संसाधन हमें मिलते हैं उन सभी का जब सीधे रूप में हम प्रयोग करते हैं, सीधे रूप में प्रयोग मतलब गाय या भैंस जो है वो दूध दे रही है और उस दूध को हम वैसे ही डायरेक्ट पी रहे हैं, तो प्रत्यक्ष उसका उपयोग कर रहे हैं हम। आलू है, कृषि के माध्यम से हम आलू उगा रहे हैं, उस आलू को भी हम सीधे तौर पर उपयोग कर रहे हैं या टमाटर को सीधे तौर पर उपयोग कर रहे हैं। तो ये हो गया, ये सारी जो क्रियाएं हैं जिसका हम सीधे तौर पर प्रयोग करते हैं, वो समस्त प्रकृति द्वारा दिए गए संसाधन जिनका सीधे तौर पर प्रयोग किया जाता है प्रत्यक्ष रूप में बिना किसी उसमें किसी भी प्रकार के परिवर्तन के, तब हम उसे प्राथमिक क्रिया कह रहे हैं। लेकिन इन्हीं जो प्राकृतिक संसाधन हैं इनको हम इनका चेंज करके, इसमें इनका रूप परिवर्तन करके, साफ करके, परिष्कृत करके या इसका जब रूप बदलकर इनका उपयोग करते हैं या रूप बदलने की क्रिया को हम कह सकते हैं कि ये सेकेंडरी एक्टिविटीज़ या द्वितीय क्रिया है। जैसे कि और एग्जाम्पल हम लेते हैं बच्चों, खेत में धान उगाई जा रही है, ये तो आपने देखा ही होगा। तो क्या इस धान को हम सीधे तौर पर उपयोग करते हैं? नहीं, इसे हम प्रोसेसिंग के द्वारा प्रोसेस करके हम इसे इसका रूप परिवर्तन करते हैं और चावल बनाते हैं। और जब हम धान को चावल के रूप में परिवर्तित करते हैं तब चावल को हम सीधे तौर पर उपयोग करते हैं। तो ये धान से चावल बनाने की प्रक्रिया क्या हो गई? सेकेंडरी एक्टिविटीज या द्वितीय क्रिया। और एक एग्जाम्पल अभी हमने देखा कि गाय या भैंस के दूध को जब हम सीधे तौर पर प्रयोग कर रहे हैं तब तो ये प्राइमरी एक्टिविटीज है, लेकिन जो आप पनीर खाते हैं और जो बाजार से आप पनीर लेकर आ रहे हैं तो ये पनीर डायरेक्ट नहीं मिला है, इस दूध से प्रोसेसिंग करके फिर पनीर बनाया गया है। पनीर में मतलब दूध का रूप परिवर्तित करके पनीर बनाया गया है। तो जब वो पनीर के रूप में हमारे सामने आता है तो वो सेकेंडरी एक्टिविटीज है या द्वितीय क्रिया है। ठीक उसी प्रकार जो हमने कहा आलू तो प्राइमरी एक्टिविटीज है, लेकिन जब हमने इससे चिप्स बना लिया या टमाटर से हमने सॉस बना लिया, तो ये क्या हो गया? सेकेंडरी एक्टिविटीज़। बच्चों, आप सभी ग्रामीण परिवेश से हैं और आपने अपनी फसलों में धान को तो देखा ही होगा, लेकिन क्या धान का हम सीधे प्रत्यक्ष तौर पर इसे उपयोग करते हैं? नहीं। जब हम धान को चावल के रूप में परिवर्तित करते हैं तो ये सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में हो गया या सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आ गया, मतलब धान का रूप परिवर्तित हो गया चावल के रूप में। धान का रूप परिवर्तित कर दिया हमने चावल के रूप में, और जब धान से प्रोसेसिंग करके उसे चावल बनाया गया तो ये हमारी द्वितीय क्रिया हो गई या सेकेंडरी एक्टिविटीज़ हो गया। और आप बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे जब इस चावल से हम चावल को आटे के रूप में परिवर्तित करते हैं फिर से, तो हमारी बहुत सारी छत्तीसगढ़ी डिशेस जो हैं वो आपके इस आटे से बनती है। फिर हम बात कर लें, फरा हो गया या चीला भी आपको बहुत पसंद होगा, या चावल आटे से बनाई गई पूड़ी चौसेला भी आप बहुत खाते होंगे। तो हमने इस धान का रूप परिवर्तित कर दिया चावल में, और उस चावल से हम, चावल के आटे से हमने इतनी सारी डिशेस बना ली। अभी हाल फिलहाल में होली गई है और आपने उसकी मीठी डिश चावल से बनाई गई देहरौरी भी खाई होगी जो आपको बहुत पसंद होगी। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम जो प्राकृतिक संसाधन है, जैसे हमने एग्जाम्पल लिया धान का, तो इसका हमने अनेक प्रकार से रूप परिवर्तित कर दिया और उसे और ज़्यादा यूज़फुल और वैल्यूएबल उसका मूल्य बढ़ाते हुए मूल्य में भी हमने उसका परिवर्तन कर दिया। अभी गर्मी के मौसम है और इस गर्मी के मौसम में दही खाना किसे नहीं पसंद है या मठा पीना किसे नहीं पसंद। तो अभी हमने कहा ना कि जब गाय का दूध हम सीधे तौर पर प्रयोग कर रहे हैं तब तो वो प्राइमरी एक्टिविटीज़ हो गया, लेकिन जब इसी दूध को, इस दूध से हम दही बनाते हैं और दही से जब हम इसे मठा के रूप में परिवर्तित करते हैं या इस दूध को हमने पनीर भी बना लिया, तो इतने सारे दूध के ही हमने रूप में परिवर्तन कर दिया। और ये सारे किस प्रोसेस से होंगे? सेकेंडरी एक्टिविटीज़ से। चाहे सेकेंडरी एक्टिविटीज़ के लिए ज़रूरी नहीं है कि ये किसी कारखाने या उद्योग में ही उस प्राकृतिक संसाधन का रूप परिवर्तन किया जाए। इसे हम इन संसाधनों का रूप परिवर्तन चाहे हम घर में करें, उद्योग में करें या कारखाने में करें।
उस प्रकृति द्वारा प्रदत्त संसाधन का रूप परिवर्तन होना चाहिए। फिर हमने बात की ना, दही तो हम घर में भी बनाते हैं, दही तो हम घर में भी जमाते हैं और उस दही से मट्ठा भी हम घर में ही बनाते हैं, पनीर भी बनाते हैं। हाँ, जब हम मार्केट में जाते हैं तो अभी हमने बात की ना कि जब हम इसका रूप परिवर्तन करते हैं तो इसका मूल्य भी बढ़ जाता है। तो आप देखिए, दूध को तो आप 40 या 50 रुपए लीटर में ही ले रहे हैं, लेकिन लेकिन दूध से बनाए गए दही को आप 80 रुपए किलो तक खरीदते हैं और उसी दही को जमा कर या हम कहें दूध का और एक रूप परिवर्तन करके घी भी आपको बहुत पसंद होगी। तो जब इससे घी बनाया जाता है तो ये घी तो आपको मार्केट में हज़ार से पंद्रह सौ रुपये लीटर तक उपलब्ध होती है। तो आप देखिए कि इस पचास रुपए की चीज़ का रूप परिवर्तन जब किया गया तो वो कितने मूल्य का हो गया, हज़ार से पंद्रह सौ रुपये तक का मूल्य जो है वो उसका बढ़ गया। तो ये भी एक महत्वपूर्ण सेकेंडरी एक्टिविटीज़ है, आ, या मैं कहूँ कि द्वितीय क्रिया का एक अच्छा उदाहरण है जो हम अपने रोज़मर्रा की चीज़ों से या होने वाली आ, देख जो हमें वस्तुएँ दिखती हैं जा या हम कहें कि जिन्हें हम उपयोग करते हैं उनसे हम इसका एक अच्छा उदाहरण समझ सकते हैं। और हमने देखा कि हमने इन वस्तुओं का रूप परिवर्तन कैसे किया और इसके रूप परिवर्तन से इनकी वैल्यू में या मूल्य में कितना चेंज जो है वो आ गया। अब इसका मूल्य बढ़ाने की जो प्रक्रिया की बात की हमने, तो इसमें जो प्रमुख रूप से तीन क्रियाएँ की, की जाती हैं। पहला है विनिर्माण, जिसे हम मैन्युफैक्चरिंग कहते हैं। दूसरा है प्रसंस्करण, प्रोसेसिंग, और तीसरा है निर्माण। विनिर्माण की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें ले सकते हैं हम जैसे कॉटन से आपने सूती वस्त्र का निर्माण कर लिया। घर में जो आप छोटी सुई से लेकर बड़े ट्रैक्टर या हल या हम कहें कि जो भी मशीन का हम प्रयोग करते हैं वो सब किससे बनाए जाते हैं, इस्पात से। तो इस विनिर्माण में हम देखते हैं कि भूगर्भ से या धरातल से जो हमने लौह अयस्क निकाला, उस लौह अयस्क से पहले इस्पात बनाया गया और उस इस्पात से फिर जो हम बात कर रहे हैं कि घर में उपयोग होने वाली एक छोटी सुई की हम बात करें या अलग-अलग प्रकार के बर्तन या औजारों की बात करें, तो इसका रूप परिवर्तित करते हुए मैन्युफैक्चरिंग में किसी कारखाने या उद्योग में इसे औजार, बर्तनों या जो हम बात कर रहे हैं फिर से कि एक छोटी सुई के रूप में इस इस्पात को परिवर्तित कर दिया गया। तो ये हो गया आपका विनिर्माण या मैन्युफैक्चरिंग।
पहले के समय में जो था विनिर्माण का अर्थ, जब हम किसी भी चीज़ का रूप परिवर्तन हाथ से करते थे तो उसे विनिर्माण किया, विनिर्माण कहा जाता था। लेकिन अब वर्तमान समय में हम देख रहे हैं कि हाथ से जो काम किए जाते हैं उन सभी की जगह जो है वो आ, मशीन ने ले ली है। तो चाहे हम हाथ से करें या मशीन से वो कार्य किया जाए, हाँ, विनिर्माण के कैटेगरी में आता है। तो जैसे एक एग्जाम्पल हम देखते हैं कि मान लो आ, हम मार्केट में आ, कोई कॉटन सिल्क की साड़ी देख रहे हैं, या आप जो कपड़े पहन रहे हैं जो आ, या तो वो प्योर कॉटन के हो सकते हैं या सिंथेटिक कपड़ा भी हो सकता है। अगर हम कॉटन सिल्क की बात कर रहे हैं तो कॉटन सिल्क में क्या होगा, उसमें दो टाइप की जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलेगी। एक तो कॉटन का भी धागा होगा और एक सिल्क का भी धागा जो है वो उपयोग किया जाएगा। तो उसके लिए रॉ मटेरियल कहाँ से मिला? एक तो आ, कपास से भी मिला और दूसरा सिल्क से। ये दोनों से पहले रेशे तैयार किए गए, रेशे से धागा बनाया गया और उससे फिर रेडीमेड वस्त्र जो हैं वो तैयार किए गए। ठीक उसी प्रकार जैसे भूगर्भ से पहले लौह अयस्क निकाला गया, लौह अयस्क को प्रोसेसिंग करके इस्पात बनाया गया, साफ किया गया, उसे परिष्कृत किया गया और उसके बाद उससे इस्पात बनाया गया। और उस इस्पात में फिर ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें मिलाकर एक सुई से लेकर बड़े-बड़े उपकरण या जो औजार हैं वो बनाए जाते हैं। तो ये हो गया मैन्युफैक्चरिंग या विनिर्माण। दूसरी क्रिया होती है प्रसंस्करण या जिसे हम बोलते हैं प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग स्पेशली जब हम बात करते हैं किसी खाद्य पदार्थ के संदर्भ में होता है या रूप परिवर्तन करने की प्रक्रिया हम कह सकते हैं। जैसे अभी हमने एग्जाम्पल लिया था ना कि दूध, और दूध को हम प्रोसेसिंग करके दही बनाए और दूध से ही प्रोसेसिंग करके हमने पनीर का जो है वो निर्माण किया। तो ये क्या हो गया आपका? हाँ, प्रोसेसिंग या प्रसंस्करण। और तीसरा जो होता है वो निर्माण है। जैसे आ, कोई ब्रिज का निर्माण किया गया, बांध का निर्माण किया गया, सड़कों का निर्माण किया गया। तो ये तीन जो हैं वो प्रमुख क्रियाएं होती हैं द्वितीय क्रियाओं के अंतर्गत। अब हम ये देखते हैं कि जो ये प्रक्रियाएं की जाती हैं इसकी सामान्य विशेषताएं क्या होती हैं, चाहे हम हाथ से करें या फिर मशीन से करें। तो प्रमुख रूप से इनकी विशेषता देखेंगे, शक्ति या पावर का उपयोग जो है वो किया जाता है। दूसरी विशेषता होती है मशीनरी का प्रयोग किया जाता है।
और तीसरा जो है मानक वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, एक स्टैंडर्ड चीज़ें जो हैं वो बनाई जाती हैं। जैसे कि आप कपड़े ही पहनते हैं तो उसमें एक अलग-अलग स्टैंडर्ड साइज़ होते हैं, एस साइज़ होगा, एम साइज़ होगा, एल, एक्सएल, है ना। तो आ, ऐसा नहीं भाई कि कुछ भी चीज़ें बना दी, स्टैंडर्ड चीज़ें ही जो हैं वो बनाई जाती हैं। फिर हम देखते हैं कि कोई भी जो आ, एक प्रकार की वस्तु है, कोई भी जो वस्तु या पदार्थ बनाया जा रहा है, आ, उसका विनिर्माण किया जा रहा है, वो एक ही नहीं होती, उसका वृहद या आ, विशाल स्तर पर जो है वो पैमाना, आ, विशाल पैमाने पर उसे बनाया जाता है। जैसे ये एक पेन है या हम कॉपी का ही एग्जाम्पल ले लें, तो ये एक पेन या कॉपी जो है वो सिर्फ एक आपके लिए ही नहीं बनाई गई है, इसका बहुत बड़े पैमाने पर उत्पादन किया गया है और एक आपके साथ-साथ ये कई लोगों के लिए उपलब्ध है। तो आ, कहने का मतलब ये है कि जो उत्पादन इसमें किया जाता है वो आ, छोटे स्तर पर ये नहीं किया जाता या एक दो वस्तुएं ही इसमें नहीं बनाई जाती, इसमें बहुत वृहद स्तर पर जो है वो इसका उत्पादन किया जाता है। अब हम बात करते हैं जो आधुनिक विनिर्माण है, मतलब वर्तमान समय में हम कह रहे हैं ना भाई आ, कि आ, जो लौह या इस्पात युग की हम बात कर रहे हैं, जो वर्तमान औद्योगिक समय में ले ली गई है। पहले हमने बात किया था भाई कि आदि मानव था, आदि मानव ने सबसे पहले जब पत्थरों का उपयोग करना सीखा तो उससे पत्थरों को पत्थरों के उपयोग से उसने बहुत सारे जो औजार या अपने उपकरण बनाए। तो चूँकि उस समय पे ज़्यादा पत्थरों का यूज़ हो रहा था, उपयोग हो रहा था, इसलिए हम उसे पाषाण युग कहते थे। फिर धीरे-धीरे उसका स्थान जो है वो ताम्र युग ले ले लिया, या जब ताम हम कहें कि तांबे की खोज की गई और उसका उपयोग बढ़ा, और उस समय पे हम देखते हैं कि ज़्यादातर जो है वो बर्तन या औजार बनाने के लिए ही ये सारे चीज़ें जो है वो प्रयोग की जाती थी। तो उसके बाद ताम्र युग आया, कांस्य युग आया, फिर लौह युग आया, लोहे की खोज कर ली गई और अब वर्तमान में इस लौह युग की जो जगह है वो इस्पात युग के नाम से हम इसे जानते हैं, क्योंकि आ, कोई भी चीज़ जो है वो आ, बिना इस्पात के उपयोग के संभव नहीं है। और स्पेशली जब हम इस औद्योगिकरण के समय की बात करें तो इसमें तो और भी हम कल्पना नहीं कर सकते। तो इसीलिए हम कह रहे हैं जो आधुनिक विनिर्माण है आधुनिक विनिर्माण की क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं, इस पर हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो पहला हम देखते हैं कौशल विशिष्टीकरण। कौशल विशिष्टीकरण का मतलब होता है कौशल आ, से हम समझ सकते हैं स्किल। आप बोलते हैं ना कि स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, आपके कौशल को, आपकी दक्षता को उभारने के लिए कार्यक्रम <laughs> रखा गया है। ठीक उसी प्रकार जो ये विनिर्माण में कार्य किए जाते हैं या जिन वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है उसमें हमें कौशल विशिष्टीकरण देखने को मिलता है, स्किल स्पेशलाइजेशन देखने को मिलता है, ये कह सकते हैं हम, क्योंकि एक ही प्रकार की जो वस्तु है उसका उत्पादन किया जाएगा और उत्पादन छोटे स्तर पर नहीं, बहुत बड़े स्तर पर। जैसे कि हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि जब सूती वस्त्र बनाया जा रहा है तो सूती वस्त्र में जो पेड़ से कपास चुनने का कार्य है तो एक व्यक्ति जो है वो कपास ही चुनने का काम करेगा। कपास चुनने के बाद जब उससे रेशे निकाले जाएँगे तो एक जो जिसको स्पेशलाइजेशन है उसमें जो व्यक्ति दक्ष है धागा निकालने के कार्य में, तो वो सिर्फ जो है वो धागा निकालने का ही कार्य करेगा। और दूसरा व्यक्ति हम देख रहे हैं कि उस धागे को रंगने के ही कार्य में लगा हुआ है, और तीसरा जो है वो उस धागे को बुनने का कार्य कर रहा है। तो किसी भी स्तर या किसी भी वस्तु के जब हम उत्पादन की बात कर रहे हैं तो इस प्रकार या हम कहें आधुनिक विनिर्माण के समय में हमें जो उत्पादन कार्य किया जाता है वो स्किल्ड लोगों के द्वारा किया जाता है या दक्ष लोगों के द्वारा किया जाता है। जो व्यक्ति जो कार्य कर रहा है उसमें उसे विशेष दक्षता प्राप्त होती है। दूसरा हम देखते हैं कि यंत्रीकरण या आ, हम मशीनीकरण कह सकते हैं। यंत्रीकरण का मतलब होता है कि हम किसी कार्य को करने के लिए, किसी भी उत्पादन के कार्य को करने के लिए मशीनों का प्रयोग। और अभी हाल फिलहाल में तो हम देखते हैं कि हमारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की, इतनी उन्नति कर ली है कि आजकल आप घर बैठे ही, मतलब घर के अंदर हैं और आप एक बटन दबाकर अपनी कार को लॉक कर देते हैं, है ना। अपने बेड पर आप सोए हुए हैं और वहीं से आप रिमोट से एसी का बटन, एसी चालू कर रहे हैं या बंद कर रहे हैं, टीवी चालू कर रहे हैं, बंद कर रहे हैं, है ना। या आप नीचे बैठे हुए हैं, वहाँ पर बैठे ही बैठे आप जो अपने रिमोट से, रिमोट सिस्टम से आप कोई ड्रोन जो है वो उड़ा रहे हैं और उसे अपनी मनचाही जगह पर घुमा रहे हैं। तो <laughs> अभी बात हो रही है कि वर्तमान समय में ये जो टेक्नोलॉजी ने, हमारे साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि हम इसे कंप्यूटर का युग भी कहते हैं। और बहुत ऐसे विश्व में बहुत सारे ऐसे देश हैं या बहुत आ, सारी ऐसी जगहें हम कह सकते हैं जिसमें आदमी का जो काम है वो तो रोबोट के द्वारा किया जाता है। <laughs> तो जो आधुनिक विनिर्माण की एक महत्वपूर्ण विशेषता की जो हम बात कर रहे हैं वो है आपका यंत्रीकरण या मशीनीकरण। फिर अगली विशेषता हम देखते हैं प्रौद्योगिकी नवाचार। प्रौद्योगिकी नवाचार मतलब नवाचार से मतलब हम कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी और ये तो हो गई हमारी प्रौद्योगिकी, लेकिन नवाचार मतलब नई नई चीज़ें उसमें परिवर्तन करना। एक शब्द आपने सुना होगा रिसर्च। रिसर्च करके हम क्या कहते हैं कि आ, कोई अनुसंधान हम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं किसी चीज़ पर और उसमें नई नई जो चीज़ें हो सकती हैं, जो पॉसिबिलिटीज़ हैं, उसको हम लेकर आते हैं। तो इस प्रौद्योगिकी नवाचार जो हम कह रहे हैं, इसके माध्यम से हम कह सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। तो पहला तो है जो शोध है, जो हम रिसर्च की बात कर रहे थे, इस शोध को और विकसित तरीके से विनिर्माण की जो गुणवत्ता है, जो चीज़ें बनाई जा रही हैं, जो उत्पादन किए जा रहे हैं, उसकी क्वालिटी में और ज़्यादा चेंज लाने के लिए जो इसके माध्यम से हम कह सकते हैं कि इसको कंट्रोल किया जाता है। हम मान लो एक पेन ही बना रहे हैं ना, तो उस पेन की क्वालिटी को हम और कैसे बेहतर बना सकते हैं, या हम ये कहें कि जैसे आप मोबाइल यूज़ करते होंगे तो मोबाइल में क्या था, पहले आपका कीपैड वाला मोबाइल था, अब आप स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं और अब तो आईफोन आ गया। तो क्या हो रहा है, इसमें निरंतर जो है वो रिसर्च किए जा रहे हैं, शोध किए जा रहे हैं कि इसकी क्वालिटी को और बेहतर जो है वो कैसे बनाया जाए। तो ये प्रौद्योगिकी नवाचार की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, या हम ये कहें कि इसके अंतर्गत ये कार्य किया जाता है, जिससे हम उत्पादन की जो गुणवत्ता है, क्वालिटी है, उसमें निरंतर सुधार कर पाएँ। फिर हम देखते हैं कि यदि उत्पादन हो रहा है तो उससे वेस्ट मटेरियल जो है वो तो निकलेंगे ही। तो इन अपशिष्टों से एक बहुत बड़ी समस्या जो है वो हमारे एनवायरनमेंट को भी वर्तमान समय में और ज़्यादा इससे जूझना पड़ रहा है। तो ये जो अपशिष्ट या वेस्ट मटेरियल होते हैं, इसके मैनेजमेंट या हम कह सकते हैं निस्तारण के मैनेजमेंट की बात इसमें की जाती है कि हम कैसे इसे सही तरीके से, ये नहीं कि हम क्या करें, कोई उद्योग है, कारखाना है, इससे जो निकलने वाले अपशिष्ट हैं, वेस्ट मटेरियल हैं, उनको हम किसी नहर में बहा दे रहे हैं, नाले में बहा दे रहे हैं और वो जाकर नदी, नाले या नहर के माध्यम से समुद्र में जाकर मिल जाते हैं और समुद्र का पानी जो है वो एकदम प्रदूषित हो जा रहा है। जिस नदी में हम डाल रहे हैं वो नदी जो है वो प्रदूषित हो जा रही है।
आप तो यहाँ तक देखेंगे कि कानपुर के पास हमारी गंगा नदी जो है वो इतनी प्रदूषित हो गई है कि वो गंगा नदी नहीं, एक मतलब वहाँ पर जो पानी है वो एक नाले के पानी के समान जो है वो दिखता है। इतना गंदा या इतना प्रदूषित कर दिया गया है उद्योगों के माध्यम से वहाँ पर गंगा नदी के जल को। तो इस प्रौद्योगिकी नवाचार के माध्यम से ये कोशिश की जाती है कि जो वेस्ट मटेरियल्स या जो अपशिष्ट निकलेंगे उसका निस्तारण, सही निस्तारण जो है रिसाइकल के माध्यम से या किसी भी माध्यम से कैसे उसका सही निस्तारण जो है वो किया जाए। फिर हम देखते हैं कि प्रदूषण को कम करना, चूँकि हम अर्बनाइजेशन की बात कर रहे हैं या औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहे हैं, तो इन सबसे क्या है, हम अपने एटमॉस्फेयर को, वातावरण को, हमारा जो पर्यावरण है वो बहुत प्रदूषित हो रहा है। तो इसमें साथ ही साथ ये भी रिसर्च किया जाता है कि इस प्रदूषण को, पॉल्यूशन को कैसे नियंत्रित किया जाए, कैसे कम किया जाए। और इसके बाद हम देखते हैं कि अदक्षता को समाप्त करना। अभी इसके पहले वाले पॉइंट में हमने देखा था स्किल या कौशल की बात की थी हमने, दक्षता की। तो ये जो विनिर्माण किया जाता है उसमें प्रौद्योगिकी नवाचार के माध्यम से ऐसे लोग वहाँ पर रखे जाते हैं उत्पादन के लिए कि भाई एक शर्त रख दी जाएगी कि जो सिर्फ धा, धागा बुनाई का काम कर रहे हैं हम कह रहे हैं, या रंगाई का जो काम कर रहे हैं, तो आपको कोई स्पेशल डिप्लोमा या ऐसी कोई डिग्री उसमें मिलनी चाहिए जिससे ये पता चले कि आप उस कार्य में दक्ष हैं, आपको, आप स्किल्ड हैं उस कार्य के लिए। या ऐसा कोई आपने प्रशिक्षण प्राप्त किया हो जिससे आप उस कार्य में स्पेशली स्किल्ड हैं या दक्ष हैं। तो प्रौद्योगिकी नवाचार के माध्यम से इस अदक्षता को भी समाप्त करने की कोशिश की जाती है। फिर अगला हम देखते हैं संगठनात्मक ढांचा एवं स्तरीकरण। तो जब हम संगठनात्मक ढांचे की बात करते हैं तो ये देखते हैं कि ढांचा कोई भी उत्पादन कार्य जो कर रहा है या विनिर्माण जो किया जा रहा है उसमें क्या-क्या चीज़ें लगती हैं, है ना। हालांकि हमने पहले भी इन सारे पॉइंट्स पर हमने बात कर ली है, लेकिन स्पेशली इस पर थोड़ा अलग और चर्चा करने की आवश्यकता इसलिए है कि आपके बोर्ड परीक्षा में एक शॉर्ट आंसर में ये पूछा जा सकता है कि आधुनिक विनिर्माण उद्योग में संगठनात्मक ढांचा और स्तरीकरण की क्या विशेषताएं हैं, तो उसमें भी आपको ये सारी चीज़ों को बताना चाहिए। जिसमें हम देखते हैं कि जटिल प्रौद्योगिकीकरण या हम ये कहें कि जटिल प्रौद्योगिकी यंत्र, जो भी उसमें जो उपकरण प्रयोग किए जाते हैं, जो टेक्नोलॉजी प्रयोग की जाती है वो हाई लेवल की होती है, और इससे इस हाई लेवल की जो टेक्नोलॉजी है उसका प्रयोग करके ये कोशिश की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन कम समय में कैसे प्राप्त किया जा पाए।
फिर हम देखते हैं कि इस ढांचे में अधिक पूंजी की भी आवश्यकता होती है। जब हम एक हाई लेवल की टेक्नोलॉजी या उपकरणों का प्रयोग कर रहे हैं तो नेचुरली है कि हमको उसमें पैसों की या पूंजी की जो है वो बहुत अधिक मात्रा में आवश्यकता होगी। फिर देखते हैं विशिष्टीकरण और इसके साथ ही साथ श्रम विशिष्टीकरण। मतलब स्किल्ड चीज़ें तो मिल ही रही हैं और साथ ही साथ उस चीज़ को बनाने के लिए जो लेबर या जो श्रमिक उसमें कार्य कर रहे हैं या जो श्रमिक उसको बना रहे हैं, उसमें हम ये देखते हैं कि वो श्रमिक या लेबर जो है वो उस कार्य करने में बहुत दक्ष हैं। अभी हमने बात की थी ना कौशल विशिष्टीकरण की, तो स्किल्ड लोग, प्रशिक्षण प्राप्त लोग ही जो हैं या डिग्री या डिप्लोमाधारी स्पेशल, जब हम किसी पर्टिकुलर उस चीज़ की बात कर रहे हैं तो उसमें वो स्किल्ड होते हैं और उन्हीं लोगों को वो कार्य दिया जाता है। जैसे इसे हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि आपके घर में यदि कोई एक शादी का समारोह हो रहा है ना, तो शादी के समारोह में मान लो आपके घर के जो एक मुखिया हैं, आपके दादाजी या आपके पिताजी, तो क्या वो पूरा शादी का जो कार्य है, पूरा शादी के कार्य का बोझ वो अकेले उठा सकते हैं? बिल्कुल नहीं। तो क्या ऐसा हो सकता है कि जो मान लो किसी को खाने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन हमने उसको भोजन व्यवस्था का कार्य दे दिया। किसी को साज सज्जा में कोई इंटरेस्ट, कोई रुचि नहीं है, लेकिन हमने उसे साज सज्जा का कार्य कर दिया। ऐसा नहीं होता। तो कोई भी समारोह, कोई भी फंक्शन आपके घर में हो रहा है तो हम क्या करते हैं, यदि हम वो सभी कार्य जो हैं वो घर के सभी सदस्यों को बराबर बांट दें, और बांटना या विभाजन करना ही नहीं, विभाजन ऐसा हो स्पेशलाइजेशन के अकॉर्डिंग। जैसा भी हमने कहा कि आ, किसी एक व्यक्ति को खाने में ही रुचि है तो हमने उसे भोजन व्यवस्था का कार्य दे दिया, तो वो क्या करेगा, पूरी भोजन व्यवस्था को बहुत अच्छी तरह से संभाल लेगा। आ, वो कोशिश करेगा कि उसमें लागत भी कम आए और टेस्टफुल खाना जो है वो सभी को उपलब्ध हो पाए। और जब हम आ, किसी को साज सज्जा में बहुत ज़्यादा रुचि है तो हमने वो साज सज्जा वाला जो कार्य है वो उस व्यक्ति के हाथ में सौंप दिया, तो वो भी यही कोशिश करेगा कि भाई चूंकि हमने दो चीज़ें होंगी, एक तो हमने उसे एक जिम्मेदारी दे दी है कि आपको ये कार्य करना है, तो वो क्या करेगा, पूरी लगन से, पूरे धैर्य के साथ वो कार्य करने में लग जाएगा और वो ये कोशिश करेगा कि मैं इस कार्य को और कितना बेस्ट तरीके से, कितना बेहतर कर पाऊँ। और इसके लिए वो उसके द्वारा ये कोशिश की जाएगी कि वो कम से कम लागत पर एक बहुत अच्छी साज सज्जा वाली व्यवस्था दे पाए।
तो ये कुछ हम घर में भी देखते हैं और चाहे ये घर की बात हो या हम शासन के संदर्भ में भी बात करें, हर जगह हम देखेंगे कि जब हम कार्य का विभाजन कर देते हैं और कार्य का विभाजन, विभाजन जो है वो हम उन्हीं लोगों को करते हैं जिसे उस कार्य में विशिष्टीकरण प्राप्त है, वो स्किल्ड हैं, तो वो कार्य जो है वो बहुत बेहतर तरीके से होता है। और यही चीज़ हम जो विनिर्माण है, आधुनिक विनिर्माण की जो हम बात करते हैं, उसमें संगठनात्मक ढांचा और स्तरीकरण, इस स्तर पर भी हम इस चीज़ को देखते हैं, जिससे हम बेहतर विनिर्माण जो है वो प्राप्त कर पाते हैं। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं बड़ा संगठन स्तर होता है, बड़ा संगठन स्तर कह सकते हैं हम, जैसे आपका स्कूल है, है ना, अब उस स्कूल में भी हम देखते हैं कि लेवलिंग हो रही है या स्तरीकरण हो रहा है, है ना। स्तरीकरण कैसे कि हर जगह एक अपर, मिडिल और लोअर, है ना। तो अपर लेवल का जो व्यक्ति है वो क्या करेगा, पॉलिसीज बनाएगा, नीति बनाएगा कि किसी कार्य को करने के लिए बेहतर नीति क्या हो सकती है। मिडिल वाला जो व्यक्ति है वो क्या करेगा, वो जो पॉलिसी बनाई गई है अपर क्लास वाले से वो उसको लागू करेगा, फॉलो करेगा। और जो लोअर लेवल का व्यक्ति है वो आ, उस उसे लागू करने के लिए वो कार्य करेगा। अभी हम एग्जाम्पल ले रहे थे आपके स्कूल का, तो स्कूल में हम देखते हैं कि जो आपके स्कूल के प्राचार्य हैं, प्रिंसिपल हैं, है ना, तो वो क्या करेंगे कि उन्हें अपने स्कूल या अपनी संस्था को बेस्ट बनाना है, तो उसके लिए क्या-क्या पॉलिसीज़ होनी चाहिए जिससे वो अपनी संस्था को पूरे स्तर पर बेहतर बना पाएँ। तो इसके लिए वो कुछ पॉलिसीज़ बनाएँगे और पॉलिसीज़ किस स्तर पर होंगी, उनके पढ़ाई के स्तर पर, उस शाला के साफ सफाई के स्तर पर हो सकती है। और ये तो हो गया अपर लेवल के, है ना, अधिकारी वर्ग हो गए वो। अब उसके बाद जो उस स्कूल के टीचर्स होंगे वो आ, उसके लिए जो प्रिंसिपल ने पॉलिसीज़ बनाई हैं, जो नीतियाँ बनाई हैं, उसे लागू करने का काम करेंगे। और लागू तो वो करेंगे, और ये काम जब वो लागू करवाएँगे तो करेगा कौन? और जैसे साफ सफाई की व्यवस्था की बात कर रहे हैं हम, तो उस स्कूल के जो सफाई कर्मचारी हैं लो लेवल के, वो उस कार्य को करेंगे, है ना। जो बेहतर ऑफिशियल व्यवस्था जो है वो बेहतर होनी चाहिए, तो वो कार्य उस ऑफिस के क्लर्क या तृतीय वर्ग के कर्मचारी करेंगे। और रिजल्ट अच्छा चाहिए तो वो टीचर जो है वो बेहतर स्टडी तो करवाएगा ही, लर्निंग करवाएगा ही, लेकिन उस काम को कौन करेंगे? बच्चे। आप टीचर तो पढ़ा देगा, लेकिन आप जब तक एक हम कह सकते हैं अच्छी तरह से आप पढ़ाई नहीं करेंगे तो रिजल्ट तो बेहतर आ ही नहीं सकता। तो टीचर के साथ साथ आपकी भागीदारी भी उसमें होगी ही।
तो हम क्या देखते हैं कि ये जो स्तरीकरण है वो एक घर से लेकर चाहे वो स्कूल हो, शासन प्रशासन का स्तर हो, या हम उद्योग के स्तर पर भी बात करेंगे, उद्योग में भी हम देखेंगे कि एक अधिकारी वर्ग होगा, है ना, जो अपने कारखाने के लिए, अपने उद्योग के लिए पॉलिसीज़ बनाएगा, है ना, उस पॉलिसीज़ को लागू करने के वहाँ के लिए कौन होंगे, वहाँ के जो कर्मचारी हैं। और उस कार्य को कौन करेगा, जो लागू वो करेंगे कि भाई आपको ये ये कार्य करना है, तो वो निर्देश देंगे। किसको निर्देश देंगे? वहाँ पर जो लेबर हैं, तो उस उत्पादन से संबंधित जो निर्देश दिए जाएंगे, तो वो कार्य लागू करने के बाद कार्य कौन करेंगे, वहाँ के लेबर्स। तो हर जगह पर हमको स्तरीकरण दिखता है और स्तरीकरण जो है वो कार्य के विशिष्टीकरण के साथ होना चाहिए, श्रम विभाजन के साथ होना चाहिए, तो हमको हर जगह एक बेहतर रिजल्ट जो है वो प्राप्त होता है।